Accounting No Problem में आपका स्वागत है। मैं हूं आरती। Tally Prime के इस अध्याय में हम आपको बताएंगे बैंक कैश क्रेडिट अकाउंट या bank overdraft अकाउंट के लेजर पर इंटरेस्ट पैरामीटर्स कैसे सेट करते हैं और साथ ही बताएंगे बैंक द्वारा चार्ज किए जाने वाले इंटरेस्ट की कैलकुलेशन कैसे करते हैं। इसके पहले के तीन पार्ट्स में हमने आपको इन टॉपिक्स के बारे में समझा दिया है और हमारा आपसे निवेदन है कि आज के टॉपिक को अच्छे से समझने के पहले इन तीनों वीडियोस को जरूर देखें। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। सबसे पहले हम सरल भाषा में आपको CC लिमिट यानी cash credit limit के बारे में बता देते हैं। ये एक शॉर्ट टर्म लोन है जो व्यवसायों को उनकी वित्तीय यानी फाइनेंशियल आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए बैंकों और वित्तीय संस्थानों द्वारा दिया जाता है। इसका उपयोग व्यवसाय के अलग अलग उद्देश्यों जैसे कि कच्चा माल खरीदना, स्टॉक बढ़ाना, व्यवसाय से संबंधित अन्य खर्चों आदि के लिए किया जाता है। ये एक सिक्योर्ड लोन होता है और व्यवसाय को कैश क्रेडिट लोन प्राप्त करने के लिए बैंक को फिक्स्ड एसेट्स, स्टॉक आदि की गारंटी देना होती है। अब बात करते हैं ओडी यानी ओवरड्राफ्ट की। ये सुविधा सरकारी और निजी बैंकों द्वारा व्यक्तियों या कंपनियों को दी जाती है ताकि वो अपने बैंक अकाउंट में बैलेंस शून्य होने पर भी पैसा निकाल सकें। इससे लिए गए लोन का उपयोग आप अपने निजी या व्यावसायिक किसी भी आवश्यकता को पूरी करने के लिए कर सकते हैं। ज्यादातर bank salary account, fixed deposit यानी एफ डी, शेयर, बॉन्ड और बीमा पॉलिसी जैसी असेट्स के अगेंस्ट ओवरड्राफ्ट की सुविधा देते हैं। cash credit limit और bank overdraft दोनों में ही बैंक हमारे लिए एक लिमिट तय करता है और हम बैंक द्वारा तय की गई लिमिट तक ही रुपया निकाल सकते हैं यानी विड्रॉ कर सकते हैं। ये रुपया हम अपनी जरूरत अनुसार थोड़ा थोड़ा करके या ज्यादा कैसे भी निकाल सकते हैं। इसी तरह जब आपके पास जितना भी रुपया हो आप वापस जमा कर सकते हैं। ध्यान रखें, इन दोनों में ही आप जो अमाउंट लोन के रूप में लेते हैं उसी पर आपको ब्याज देना होता है। यानी यदि आपकी लिमिट एक लाख रुपए की है और आपने पच्चीस हजार रुपए ही निकाले हैं तो ब्याज केवल पच्चीस हजार रुपए पर ही लगेगा। हाँ, दोनों ही टाइप के अकाउंट्स पर अलग अलग बैंक अपने हिसाब से कुछ चार्जेस लगाते हैं, जैसे बैंक प्रोसेसिंग चार्जेस या कुछ अन्य चार्जेस भी हो सकते हैं।
तो ये तो हमने आपको cash credit limit और bank overdraft दोनों के बारे में संक्षिप्त में समझा दिया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और यदि आपने इन दोनों में से बैंक से कोई भी ऋण लिया है तो उसकी Interest calculation का तरीका एक ही है। वैसे मुख्य रूप से व्यवसाय में सीसी लिमिट का उपयोग किया जाता है, इसलिए हम उसी पर ये वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पर हमने अपनी वही कंपनी ओपन कर ली है जिस पर इससे पहले वाली वीडियोस में हमने काम किया था। चलिए अब tally में काम करना शुरू करते हैं। हमने अपने मकान की गारंटी पर एस बी आई यानी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से सीसी लिमिट ली है। तो सबसे पहले हम उसका लेजर बना लेते हैं। यहाँ नाम में हम S B I C C account type कर रहे हैं। अंडर में हमें ग्रुप सेलेक्ट करना है। तो ये देखिए लिस्ट में बैंक ओसीसी अकाउंट और bank OD अकाउंट दो ग्रुप्स आ रहे हैं। ध्यान रखें ये दोनों एक ही ग्रुप के दो नाम हैं। हम bank O C C account select कर रहे हैं। ये देखिए ग्रुप सेलेक्ट करते ही उसका नाम बदलकर bank OD अकाउंट हो गया है। यहाँ हम एक्टिवेट Interest calculation को यस करेंगे और एंटर प्रेस करेंगे। ये देखिए इंटरेस्ट पैरामीटर्स की विंडो आ रही है। यहाँ पर पहला ऑप्शन है कैलकुलेट इंटरेस्ट बेस्ड ऑन। इसका मतलब है कि आप ब्याज की गणना किस आधार पर करना चाहते हैं। इसके सामने दो ऑप्शंस हैं, बैंक रिकंसिलिएशन डेट, इसको हम आपको आगे समझाएंगे, और दूसरा है वाउचर डेट। अभी हम इसी को सिलेक्ट कर रहे हैं। इसका अर्थ ये है कि हमारी बुक्स में जिस तारीख को वाउचर बना होगा इंटरेस्ट की कैलकुलेशन उस तारीख के आधार पर ही होगी। इसके नीचे आप जो ऑप्शंस देख रहे हैं उनके बारे में हम आपको अपनी पहली वीडियो में समझा चुके हैं। इन दोनों ही ऑप्शंस को हम नो ही रहने देंगे। अब हम एंटर प्रेस करके रेट पर आ गए हैं। यहाँ हम ट्वेल्व टाइप कर रहे हैं और यहाँ कैलेंडर ईयर सेलेक्ट कर रहे हैं। ध्यान रखें बैंक की ब्याज दर हमेशा ईयरली ही होती है। यहाँ पर हम क्रेडिट बैलेंसेस ओनली सिलेक्ट कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं उसका कारण भी बता देते हैं। ये हमारा लोन अकाउंट है, इसलिए प्रायः इस अकाउंट में हमें बैंक का रुपया देना ही निकलेगा जिस पर हमें ब्याज देना है। पर कभी ऐसा भी हो सकता है कि हमारा रुपया बैंक में जमा हो, तो ध्यान रखें बैंक हमें उस पर कोई ब्याज नहीं देगा। बस यही कारण है कि हम क्रेडिट बैलेंस ओनली सिलेक्ट कर रहे हैं।
एप्लीकेबल फॉर्म में वो तारीख टाइप करें जिस तारीख से आप ब्याज की कैलकुलेशन करना चाहते हैं। यहाँ पर एक अप्रैल तारीख आ रही है, हम इसे रहने देते हैं। टू के आगे कोई तारीख टाइप नहीं करना है। यहाँ राउंडिंग में नॉर्मल राउंडिंग और यहाँ लिमिट में वन टाइप कर रहे हैं। अब हम इस स्क्रीन को सेव कर लेंगे। यहाँ आपको बैंक ने जो लिमिट सैंक्शन की है वो टाइप करें। यहाँ पर खाते की पूरी डिटेल्स टाइप करें। यहाँ बैंक का मेलिंग एड्रेस टाइप करेंगे और अब हम इसे सेव कर लेंगे। आइए अब हम कुछ ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड कर लेते हैं। पहले हम आपको एक बात समझा दें, कई बार कई लोगों को कंफ्यूजन हो जाता है कि हमारे जो नॉर्मल बैंक अकाउंट्स होते हैं जिसमें हमारा रुपया जमा रहता है, जैसे कि सेविंग अकाउंट या करंट अकाउंट, और सीसी या ओवरड्राफ्ट अकाउंट जिसमें कि बैंक का पैसा हमारे पास कर्ज के रूप में रहता है, इन सभी के लेन देन की एंट्री सेम ही रहती है या फिर इनको रिकॉर्ड करने में कोई अंतर होता है। इस तरह का कंफ्यूजन कई लोगों को हो जाता है। तो हम आपको बता दें कि बैंक के किसी भी तरह के ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करने में कोई फर्क नहीं होता, ये सब एक जैसे ही होते हैं। सीधी सी एक बात ध्यान रखें, यदि आपको बैंक से रुपया मिला है तो आप बैंक को क्रेडिट करेंगे और यदि आपने बैंक को रुपया दिया है यानी जमा किया है तो आप बैंक को डेबिट करेंगे। ये खास ध्यान रखना है। चलिए अब हम अपनी बुक्स में कुछ एंट्री कर लेते हैं। पहली एंट्री है, हमने एक अप्रैल को S B I C C account के cheque number one two one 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 से पच्चीस हजार रुपए नगद निकाले। अब इसकी एंट्री हम कॉन्ट्रा वाउचर में कर लेते हैं। क्रेडिट में हम S B I C C account select करेंगे, यहाँ पर पच्चीस हजार टाइप करेंगे, यहाँ पर हम चेक नंबर टाइप कर देंगे, डेबिट में कैश सिलेक्ट करेंगे। अब यहाँ पर नरेशन टाइप कर देंगे और अब इस वाउचर को सेव कर लेंगे। दूसरी एंट्री है, एक अप्रैल को हमें कस्टमर टू के H D F C bank से एन ई एफ टी द्वारा बीस हजार रुपए हमारे S B I C C account में एडवांस पेमेंट प्राप्त हुए।
अब इसकी एंट्री रिसीट वाउचर में कर लेते हैं। क्रेडिट में कस्टमर टू सेलेक्ट कर रहे हैं, यहाँ बीस हजार टाइप करेंगे, यहाँ एडवांस सेलेक्ट करेंगे, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ेंगे। डी आर में S B I C C account select करेंगे, एंटर प्रेस करते हुए आगे बढ़ें। यहाँ हमें जिस तरह पेमेंट प्राप्त हुआ है उसकी डिटेल टाइप करेंगे और अब इस वाउचर को सेव कर लेंगे। इसी तरह अप्रैल महीने में हमारे सीसी अकाउंट में जितने भी ट्रांजैक्शंस हुए हैं उन्हें हमने tally में रिकॉर्ड कर लिया है। आइए अब हम आपको बैंक का लेजर दिखा देते हैं। यहाँ पर हम कुछ कॉन्फ़िगरेशन कर लेते हैं। ये देखिए, ये सभी ट्रांजैक्शंस हमारे सीसी अकाउंट में अप्रैल माह में हुए हैं, जिन्हें हमने क्रमानुसार रिकॉर्ड कर लिया है। अब हम देखते हैं कि बैंक का जो रुपया हमने उपयोग किया है उसका इंटरेस्ट कितना देना होगा। उसके लिए गो टू पर जाकर टाइप करेंगे इंटरेस्ट। अब लेजर Interest calculation पर जाकर एंटर प्रेस करेंगे। यहां से S B I C C account पर जाएंगे। ये देखिए, S B I C C account की Interest calculation रिपोर्ट आ रही है। सबसे पहले हम अप्रैल माह यानी एक अप्रैल से तीस अप्रैल तक का पीरियड सिलेक्ट कर लेते हैं। ये देखिए, हमारे हिसाब से हमें बैंक को आठ सौ बावन रुपये इंटरेस्ट देना है। अब बैंक ने हमें अप्रैल माह का जो बैंक स्टेटमेंट दिया है उसे देख लेते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक ने हमसे आठ सौ रुपये इंटरेस्ट चार्ज किया है। अब इन दोनों में डिफरेंस आ रहा है। हमारे हिसाब से आठ सौ बावन रुपये होते हैं और बैंक ने आठ सौ रुपये चार्ज किए। अब यहाँ पर एक सवाल है कि हमारी बुक्स में और बैंक स्टेटमेंट में जो एंट्रीज होती हैं दोनों का आधार तो एक ही होता है, तो फिर इसमें डिफरेंस कैसे आ सकता है? तो यहाँ आपको याद दिला दें कि हमने आपको बैंक रिकंसिलिएशन के हमारी वीडियो नंबर hundred, hundred and one, hundred and two और हंड्रेड एंड थ्री में डिटेल में समझाया है कि हमारी बुक्स के बैंक अकाउंट और बैंक स्टेटमेंट दोनों के बैलेंस में डिफरेंस आने के क्या क्या कारण हो सकते हैं और इस डिफरेंस को दूर करने के लिए बैंक रिकंसिलिएशन स्टेटमेंट कैसे बनाते हैं।
फिर भी हम आपको यहाँ पर शॉर्ट में इसके कारण समझा देते हैं। उसके लिए पहले हम एस्केप की प्रेस करके वापस लेजर रिपोर्ट पर आ गए हैं। हम इस रिपोर्ट के साथ ही बैंक स्टेटमेंट रखकर आपको कुछ बेसिक बातें समझा रहे हैं। पहली, हम बैंक से कैश निकालते हैं या बैंक में कैश जमा करते हैं तो उसकी एंट्री हमारी बुक्स में और बैंक स्टेटमेंट दोनों में एक ही तारीख में होती है। और जैसा कि आप इस एंट्री में देख रहे हैं, हमने बैंक से कैश निकाला है और दोनों स्थान पर तारीख एक ही है। इसी तरह इस एंट्री में हमने बैंक में कैश जमा किया है और दोनों जगहों पर एक ही तारीख है। दूसरी बात, यदि हम किसी को N E F T, R T G S, I M P S या यू पी आई के माध्यम से पेमेंट करते हैं तो उसकी भी एंट्री हमारी बुक्स में और बैंक स्टेटमेंट दोनों में एक ही तारीख में होती है, जैसा कि आप इस एंट्री में देख रहे हैं। ध्यान रखें, हमने ये पेमेंट एन ई एफ टी से किया है। जब हमें कोई party N E F T, R T G S, I M P S या यू पी आई या अन्य किसी भी माध्यम से सीधे हमारे बैंक खाते में पेमेंट करती है और यदि वो इसकी सूचना हमें कुछ दिन बाद देती है तो ऐसी स्थिति में हमें जिस दिन बैंक में पेमेंट आया है उसी दिन में अपनी बुक्स में एंट्री करना चाहिए। या फिर यदि हम एंट्री सूचना मिलने वाले दिन कर रहे हैं तो इंस्ट्रूमेंट डेट में हमें वही तारीख टाइप करना होगी जिस तारीख को हमारी बैंक में पेमेंट आया है, नहीं तो आप बैंक रिकंसिलिएशन नहीं कर पाएंगे। जैसा कि आप इस वाउचर में देख रहे हैं, हमने ये एंट्री तीस अप्रैल में की है, जबकि बैंक में इसका पेमेंट एन ई एफ टी द्वारा सत्ताईस अप्रैल को ही आ गया था, इसीलिए हमने इंस्ट्रूमेंट डेट में तारीख सत्ताईस अप्रैल टाइप की है। जब भी हम किसी सप्लायर को बैंक के चेक से पेमेंट करते हैं तो हम हमारी बुक्स में उसकी एंट्री उसी तारीख में कर लेते हैं जिस तारीख को हमने चेक दिया है। अब ऐसा जरूरी नहीं है कि सप्लायर उस चेक को उसी दिन क्लियरिंग के लिए अपने बैंक में लगाए, वो उस चेक को एक दो दिन बाद भी लगा सकता है। और यदि वो उसे उसी दिन बैंक में जमा भी कर दे तो उस चेक को क्लियर होने में दो तीन दिन भी लग सकते हैं। अब ऐसे में हमारे बैंक अकाउंट से रुपए तभी डेबिट होंगे जब वो चेक क्लियर होगा। तो इस कारण से हमारी बुक्स में जो एंट्री है वो और हमारी बैंक स्टेटमेंट में जो एंट्री की गई है दोनों में अलग अलग तारीख हो सकती है, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं।
इसी तरह जब हमें किसी कस्टमर या अन्य किसी पार्टी से चेक प्राप्त होता है तो हम उसे बैंक में लगाकर उसकी एंट्री तुरंत हमारी बुक्स में कर लेते हैं। पर कभी-कभी बैंक में उस चेक को क्लियर होने में दो तीन दिन भी लग जाते हैं। अब बैंक तो हमारे अकाउंट में वो एंट्री तभी करेगा जब उसे रुपए मिलेंगे। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं। आपको ये रिपोर्ट पूरी दिखाई दे इसके लिए हम स्क्रीन के फॉन्ट साइज को कम कर रहे हैं। ये देखिए, अब पूरी रिपोर्ट एक साथ दिखाई दे रही है। तो इस तरह आपने देखा कि किन कारणों से हमारी बुक्स में जो एंट्री है उनमें और हमारी बैंक स्टेटमेंट पे जो एंट्री है उनमें, दोनों में अलग अलग तारीख हो सकती है। अब हम वापस फॉन्ट साइज को पहले जैसा कर लेते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अभी हमने जो Interest calculation देखी ये हमने वाउचर डेट सिलेक्ट करके की है, यानी इसमें जो इंटरेस्ट की कैलकुलेशन हुई है वो हमारी बुक्स में जिस तारीख में वाउचर्स बने हैं उसकी तारीख को लेकर की गई है, जबकि बैंक ने Interest calculation उस तारीख को आधार लेकर किया होगा जिस तारीख को उनके यहाँ डेबिट क्रेडिट हुआ है। अब सवाल यह है कि हम कैसे पता करें कि बैंक ने जो इंटरेस्ट हमारे अकाउंट में चार्ज किया है वो सही है। तो इसके लिए हमें इंटरेस्ट उसी डेट के आधार पर कैलकुलेट करके देखना चाहिए जिस तारीख को बैंक में डेबिट और क्रेडिट हुआ है, और ऐसा करने के लिए हमें बैंक के लेजर को ऑल्टर करके उसमें इंटरेस्ट पैरामीटर्स में एक सेटिंग करना होगी। चलिए ये कर लेते हैं। ये हम बैंक के लेजर ऑल्ट्रेशन स्क्रीन पर आ गए हैं। एंटर करते हुए आगे बढ़ जाएं। ये आप देख सकते हैं इंटरेस्ट पैरामीटर्स आ रहा है। यहाँ हमें वाउचर डेट की जगह पर bank reconciliation date option select करना होगा। अब हम इसे सेव कर लेंगे, फिर इस लेजर को भी सेव कर लेंगे। हम एस्केप की प्रेस करके वापस बैंक की लेजर रिपोर्ट पर आ गए हैं। अब हमें अपनी बुक्स में बैंक रिकंसिलिएशन करना होगा और उसी के आधार पर हम बैंक की तरह सही कैलकुलेशन कर पाएंगे। बैंक रिकंसिलिएशन कैसे करते हैं इस बारे में हम आपको पहले ही बता चुके हैं, फिर भी यहाँ पर हम शॉर्ट में समझ लेते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमें रिकंसाइल ऑप्शन दिखाई पड़ रहा है। इसके लिए हम ऑल्टर के साथ आर की प्रेस कर रहे हैं। ये देखिए, हमने बैंक से पच्चीस हजार रुपए निकाले थे, तो स्टेटमेंट में इस एंट्री की तारीख देकर यहाँ पर तारीख टाइप कर देंगे। इसी तरह हम आगे बढ़ रहे हैं।
ये देखिए, हमने सप्लायर वन को एक तारीख को चेक दिया था जो कि बैंक से तीन तारीख को क्लियर हुआ है। तो यहाँ पर हम तारीख तीन अप्रैल टाइप कर देंगे। इसी तरह हमने पूरा रिकंसिलिएशन कर लिया है। अब ये एक एंट्री है जिसमें हमने सप्लायर थ्री को cheque number one two one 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 seven से पेमेंट किया है। यह चेक अभी बैंक में क्लियर नहीं हुआ है, इसलिए इसकी एंट्री बैंक स्टेटमेंट में नहीं दिखाई पड़ रही है और यही कारण है कि हमने यहाँ बैंक डेट नहीं डाली है। इसके अलावा यहाँ बैंक स्टेटमेंट में ये जो इंटरेस्ट की एंट्री है इसे अभी हमने अपनी बुक्स में रिकॉर्ड नहीं किया है। अभी जब हम इंटरेस्ट अमाउंट कंफर्म कर लेंगे तो इसकी एंट्री अपनी बुक्स में कर लेंगे। अब हम इस रिकंसिलिएशन को सेव कर लेते हैं। ये हमने रिकंसिलिएशन कर लिया है और इंटरेस्ट पैरामीटर्स में भी बैंक रिकंसिलिएशन डेट को सिलेक्ट कर लिया है। चलिए अब वापस Interest calculation रिपोर्ट पर चलते हैं। ये देखिए, अब इस रिपोर्ट में इंटरेस्ट का अमाउंट वही आ रहा है जो बैंक ने चार्ज किया है। इसका मतलब कि बैंक ने सही कैलकुलेशन की है। इसके बाद वाली वीडियो में, जो कि Interest calculation का पांचवा पार्ट है, उसमें हम आपको बताएंगे कि डेबिट नोट में वाउचर क्लास बनाकर सिंपल इंटरेस्ट कैसे कैलकुलेट करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।